Hello everyone, welcome to Chemistry by Chaitanya sir. Today we are going to discuss solid state. तो Solid State हम boards के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ेंगे और इसमें देखते हैं क्या आगे करना हम लोगों को। तो सबसे पहले बात करते हैं Solid State में सॉलिड्स की। अगर हम सॉलिड्स की बात करें तो सॉलिड्स दो तरह के होते हैं भाई। कौन कौन से? एक होते हैं क्रिस्टलाइन और दूसरे होते हैं एमॉर्फस। एमॉर्फस तो क्रिस्टलाइन और एमॉर्फस सॉलिड होते हैं। क्रिस्टलाइन सॉलिड वो होते हैं जिनके शार्प मेल्टिंग पॉइंट होते हैं, शार्प बॉइलिंग पॉइंट होते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स हीट कैपेसिटी होती है। इनमें एक मेन जो है डिफरेंस वो है क्या? वो है ये एनआइसोट्रोपिक होते हैं और ये कैसे होते हैं? आइसोट्रोपिक होते हैं। तो पहले इनके डिफरेंसेस हम लोग देख लेते हैं। जैसे अगर बात करें तो शेप कैसी होगी? ज्योमेट्रिकल शेप क्रिस्टलाइन सॉलिड्स की फिक्स होगी। एमॉर्फस सॉलिड्स की शेप कैसी होगी? इरेगुलर होगी। मेल्टिंग पॉइंट कैसा होगा? शार्प होगा और कैरेक्टरिस्टिक टेम्परेचर पे ही होगा। मेल्टिंग पॉइंट शार्प होने का मतलब क्या होता है कि जब हम किसी सॉलिड को हीट करते हैं, जैसे अगर हम आयरन रॉड को हीट करना शुरू करें या फिर हम आ, किसी शुगर सोल्यूशन को हीट करना शुरू करें, तो जो भी अगर क्रिस्टलाइन सॉलिड नहीं होगा तो वो क्या होगा, वो धीरे धीरे इलोंगेशंस आएंगे और फिर वो मेल्ट होगा। लेकिन जब शार्प की बात करते हैं तो वो एक पर्टिकुलर टेम्परेचर तक वो हीट मेल्ट नहीं होगा और फिर जाके वो एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे ही मेल्ट होगा, उससे पहले मेल्टिंग नहीं हो पाएगी। तो हम उसे क्या कहेंगे? Sharp. Amorphous solid gradually soft हो जाते हैं over a range of temperature. तो वही बात है, मैं कह रहा था कि जो मेल्टिंग पॉइंट है शार्प होने का मतलब है कि सॉफ्टनिंग नहीं होगी, बिल्कुल सॉलिड रहेंगे, क्रिस्टलाइन रहेंगे और जैसे ही पर्टिकुलर मेल्टिंग पॉइंट पहुंचेगा वहां पे जाके वो मेल्ट डाउन हो जाएंगे। हम इन्हें शार्प एज नाइफ से कट कर सकते हैं। हीट ऑफ फ्यूजन भी कैरेक्टरिस्टिक होगी, फिक्स होगी, क्योंकि मेल्टिंग पॉइंट फिक्स है तो फ्यूज होने की टेंडेंसी भी एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे ही होगी, तभी हम इसे कहेंगे शार्प मेल्टिंग पॉइंट है इसका। ठीक है, फिर इसके बारे में बात करते हैं कि ये एनाइसोट्रोपिक होते हैं। एनाइसोट्रोपी क्या होती है? ये कैसे होते हैं? एनाइसोट्रोपिक होते हैं। एनाइसोट्रोपी क्या होती है? अगर मैं बात करूं एनाइसोट्रोपी की, तो एनाइसोट्रोपिक का मतलब है कि जो not same, not same, isotropic माने सेम, एनाइसोट्रोपिक माने नॉट सेम। अब क्या सेम नहीं होगा? मान लेते हैं कि कोई हमारे पास क्रिस्टल है, A B A B type का क्रिस्टल है। हमारे पास क्रिस्टल जो है वो A B A B type का है।
अगर ये A B A B type का क्रिस्टल है तो इसे एनाइसोट्रॉपी शो करनी चाहिए। और एनाइसोट्रॉपी शो करने के लिए क्या करेगा कि अगर हम किसी एक डायरेक्शन से लाइट पास करें और किसी दूसरे डायरेक्शन से लाइट पास करें तो डायरेक्शन चेंज करने से स्पीड ऑफ लाइट भी चेंज हो जाएगी, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चेंज हो जाएगा, यानी अलग-अलग प्रॉपर्टीज शो होंगी। मतलब अगर हमने इधर से ये वाली लाइट अगर हमने भेजी तो इधर से जो कंपोनेंट आ रहे हैं वेक्टर के वो कौन से आ रहे हैं, ए आ रहा है, बी आ रहा है, फिर ए आ रहा है, फिर बी आ रहा है। जबकि अगर हम इस पर्टिकुलर डायरेक्शन में फ्लो करा रहे हैं, लाइट को भेज रहे हैं, तो कौन कौन से आ रहे हैं, एक तरफ केवल बी ही आ रहा है और एक तरफ क्या आ रहा है, केवल ए आ रहा है। ठीक है, तो एक तरफ केवल बी आ रहा है और एक तरफ ए आ रहा है, यानी कि जो इन्वायरमेंट है लाइट का वो बदलता जा रहा है मॉलिक्यूलर लेवल पे। तो इसका मतलब क्या है, ये एनाइसोट्रॉपी शो कर रहा है। आइसोट्रॉपी में क्या होगा, आइसोट्रॉपी में जो क्रिस्टल होगा, अगर हम कहते हैं कोई क्रिस्टल आइसोट्रॉपिक है, आइसोट्रॉपिक है तो कौन होंगे वो, एमॉर्फस सॉलिड होंगे, एमॉर्फस सॉलिड होंगे। और एमॉर्फस सॉलिड्स में अगर हम A B A B type के क्रिस्टल की बात करें तो इसमें रेगुलर अरेंजमेंट तो होगा नहीं, तो कुछ भी हम रैंडम लिख देते हैं क्योंकि ये एमॉर्फस है, इसलिए इसमें रेगुलर अरेंजमेंट तो पॉसिबल नहीं है। तो हम किसी एक डायरेक्शन के अलोंग अगर लाइट को फ्लो कराएंगे, मान लीजिए हमने इस डायरेक्शन के अलोंग भेजा, तो क्योंकि सिमेट्री मेंटेन नहीं है तो कहीं पे एक तरफ ए आ गया और एक तरफ ए बी ए बी आया। लेकिन अगर हम किसी और डायरेक्शन पे चले जाएं तो यहाँ पे अगर हम यहाँ पे बी और बी लिख लें तो इस डायरेक्शन के अलोंग लाइट की स्पीड सेम आई, क्योंकि सिमेट्रिकल अरेंजमेंट नहीं। जब अरेंजमेंट सिमेट्रिकल होगा, जब सिस्टमेटिक होगा, तो लाइट के वेक्टर्स की वेलोसिटी अलग अलग होगी। लाइट भाई हमारी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, है ना, और ये जो एटम्स हैं, मॉलिक्यूल्स हैं, उनके पास इलेक्ट्रॉन है, तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होने की वजह से क्या होगा कि लाइट के वेक्टर्स, जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है उसके वेक्टर्स मॉलिक्यूल के साथ इंटरेक्ट करेंगे और उसी हिसाब से लाइट की स्पीड चेंज होगी। ये हम जानते हैं कि लाइट की स्पीड अलग-अलग मीडियम में अलग-अलग होती है, जिसे हम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से निकाल सकते हैं। ठीक, तो जो क्रिस्टलाइन सॉलिड होते हैं वो कौन से होते हैं, जो क्रिस्टलाइन सॉलिड्स हैं वो हमारे एनआइसोट्रॉपिक हैं, और जो एमॉर्फस सॉलिड हैं वो कैसे हैं, वो हमारे आइसोट्रॉपिक हैं। ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ क्रिस्टलाइन सॉलिड्स की। Solid State में हम लोग बेसिकली क्रिस्टलाइन सॉलिड्स की बात करेंगे, तो हम लोग क्रिस्टलाइन सॉलिड पे ही फोकस रखते हैं, क्योंकि हमें Solid State में, Solid State एक्चुअली फिजिक्स का पार्ट है। ठीक है, जब हायर लेवल पे पढ़ते हैं तो फिजिक्स में आ जाता है, अभी केवल Chemistry में हमें इसे सुपरफिशियली देखना है, तो हम लोग Solid State में बात करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ क्रिस्टलाइन सॉलिड्स की।
Classification of crystalline solids. Classification of crystalline solid में हम लोग मेनली तीन तरह के कहते हैं। कौन से? Molecular solids, molecular solids. Number two is ionic solids. सबसे इंपॉर्टेंट हमारे आयनिक सॉलिड्स हैं, फिर metallic solids and then comes hydrogen bonded solid, या हाइड्रोजन बॉन्डेड की जगह लिख लेते हैं मेटेलिक सॉलिड। अच्छा, ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग तो ऊपर आ गया, तो इसमें लिख लेते हैं कोवेलेंट नेटवर्क सॉलिड। कोवेलेंट हो जाता है यार कभी-कभी, नेटवर्क सॉलिड, है ना। तो ये चार तरह के हमारे सॉलिड्स हैं, क्रिस्टलाइन सॉलिड्स। तो मॉलिक्यूलर सॉलिड्स जो होते हैं वो तीन तरह के होते हैं। मॉलिक्यूलर सॉलिड जो है वो हमारे पास तीन तरह के हैं। कौन कौन से लिख लेते हैं? नॉन पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड्स, फिर पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड्स और फिर हाइड्रोजन बॉन्डेड सॉलिड। ठीक है, जो नॉन पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड्स हैं उनमें जैसे हमने आर्गन से सॉलिड बना दिया, सॉलिडिफाई कर लिया, या सी सी एल फोर को कर लिया, या फिर हम लोग एच टू को कर लें या आई टू को कर लें, तो ये कैसे मॉलिक्यूल्स हैं? नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स हैं। और इन्होंने जब हमने फ्रीज किया, टेम्परेचर कम किया, तो इनसे जो सॉलिड बने वो नॉन पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड्स बने। तो रूम टेम्परेचर पे वैसे भी या तो ये गैस होंगे या लिक्विड्स होंगे। पोलर मॉलिक्यूलर सॉलिड्स जैसे एच आई ले लें, एच सी एल ले लें, एस ओ टू ले लें, ये क्या है? ये भी एक्चुअली गैसेस हैं, लेकिन जब हम इन्हें ठंडा करेंगे, इन्हें फ्रीज करेंगे, तो फ्रीज करने पे क्या हो जाएंगे? ये भी हमारे सॉलिडिफाई होंगे, और सॉलिडिफाई होने पे हम इन्हें कहेंगे polar molecular solids. Hydrogen bonded solid कौन से होंगे? जैसे आइस हो गया, सब लोग जानते हैं आइस, ठीक है। आयनिक सॉलिड्स हमें मेनली पढ़ने हैं, ये हमारे सबसे ज़्यादा काम की चीज़ है कि आयनिक सॉलिड्स हमें पढ़ने हैं। इनमें जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा वो इलेक्ट्रोस्टैटिक होगा, वो कैसा होगा? इलेक्ट्रोस्टैटिक होगा। और सबसे ज़्यादा इस चैप्टर में हमें आयनिक सॉलिड्स के बारे में ही पढ़ना है। मेटेलिक सॉलिड्स, मेटेलिक सॉलिड्स ये मेटल्स होंगे बेसिकली, जिसमें metal ions, metal ions are hold by, metal ions are hold by sea of free electrons.
Sea of free electron. फिर कोवेलेंट नेटवर्क सॉलिड जैसे हमारा डायमंड हो गया जो कि हार्ड होगा, और diamond is one of the hardest matter, it is not the hardest matter, now the hardest matter is graphene. ठीक है, तो ये बात हो गई इनकी। अगर इन्हें टेबल के फॉर्म में देखें तो एनसीईआरटी में एक टेबल है, हम एनसीईआरटी से टेबल भी देख सकते हैं इसकी, और एनसीईआरटी से टेबल याली बनी हुई है, याली टेबल पे पहुँच सकते हैं कि जो मॉलिक्यूलर सॉलिड्स थे वो तीन तरह के थे, नॉन पोलर, पोलर और हाइड्रोजन बॉन्डेड। जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन थे वो कौन से थे, डिस्पर्जन फोर्सेस थे, लंदन फोर्सेस थे इसमें नॉन पोलर वाले में। ठीक, पोलर वाले में डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन और हाइड्रोजन बॉन्डेड सॉलिड में हाइड्रोजन बॉन्डिंग है। ठीक, एग्जाम्पल मैंने बता ही दिया आपको। तो आइस हार्ड होती है, इंसुलेटर होती है और लो डेंसिटी होती है, और बाकी ये सॉफ्ट है, इंसुलेटर्स हैं और इनके मेल्टिंग पॉइंट बहुत कम होंगे। आयनिक सॉलिड्स में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है और इसके एग्जाम्पल तो हम एन नंबर ऑफ एग्जाम्पल लिख सकते हैं, N A C L, K C L, कुछ भी लिख लो। तो ये होगा, ये हार्ड और ब्रिटल होंगे, इंसुलेटर होंगे Solid State में। ये इंपॉर्टेंट बात है कि इंसुलेटर होंगे in solid state, but molten state और एक्वा सोल्यूशन में वेरी गुड कंडक्टर्स होंगे। ठीक है, और इनका मेल्टिंग पॉइंट होगा हाई। मेटेलिक सॉलिड्स में मेटेलिक बॉन्डिंग होगी और positive charge is surrounded by sea of free electrons, तो इसके हार्ड होंगे, मेलेबल होंगे, डक्टाइल होंगे, इनके मेटल्स इनके एग्जाम्पल हो गए। फिर इसके बाद हम लोग कोवेलेंट नेटवर्क सॉलिड के बारे में बात कही थी, तो एटम्स होंगे, इसका एग्जाम्पल हमने डायमंड लिखा था और ये हार्ड होंगे। कोवेलेंट का एक स्पेसिफिक एग्जाम्पल ग्रेफाइट है। ग्रेफाइट क्यों? ग्रेफाइट सॉफ्ट होता है और कंडक्टर भी होता है, तो ये एक एक्सेप्शनल एग्जाम्पल है किसका, कोवेलेंट नेटवर्क सॉलिड का। ठीक है, अब आगे बात करते हैं, अब बात करते हैं यूनिट सेल की। Unit cell and lattice. Unit cell और लैटिस क्या होता है? लैटिस is, lattice is, लिख देता हूं, three D arrangement of, lattice is three D arrangement of identical repeating units. Lattice is three D arrangement of identical repeating units. अब हम थ्री डी में सेम चीज़ों को रिपीट करेंगे। And the smallest unit, and the smallest unit by which lattice can be formed by translation motion is called a unit cell. तो यूनिट सेल क्या होगा, हम यूनिट सेल को रोटेट नहीं कर सकते, हम यूनिट सेल को रोटेट नहीं कर सकते, हम उसे ट्रांसलेट कर सकते हैं, एक्स में, वाई में ले जा सकते हैं और जेड में ले जा सकते हैं, ठीक है। हम उसे रोटेट नहीं कर सकते यूनिट सेल को, तो रोटेशन इज नॉट अलाउड। और यूनिट सेल की एक खास बात क्या है कि unit cell should always start from a lattice point and end up on a lattice point. एक लैटिस पॉइंट से स्टार्ट होना चाहिए और लैटिस पॉइंट पे ही उसे फिनिश होना चाहिए, तो हम उसे कहेंगे क्या कि वो हमारा यूनिट सेल है, ठीक। अब लैटिस पॉइंट क्या होते हैं और यूनिट सेल कैसे बनाएँगे तो देख लेते हैं। मान लेते हैं कि ये जो पॉइंट बना रहा हूँ ये हमारे क्या हैं, ये लैटिस पॉइंट है। ये हमारे पॉइंट्स क्या हैं, ये लैटिस पॉइंट है, और इनसे जोड़ के हमने एक यूनिट सेल बनाया। तो हमने मान लेते हैं कि ये एक यूनिट सेल बना सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं कि स्क्वायर हो रोम्बस हो, कैसा भी हो सकता है। अगर हमें पैरेललोग्राम बनाना तो this can also be a unit cell. और ये इनफाइनाइट लैटिस है तो ये इनफाइनाइट तक जाएगा, ठीक है। तो इस तरह के हम ये यूनिट सेल बना सकते हैं। तो हमारा ये क्या हो गया, ये हो गया यूनिट सेल ए लिख लेते हैं और यूनिट सेल बी लिख लेते हैं इसे। अब इसी यूनिट सेल को हम अगर एक्स वाई जी तीनों में एक्सपेंड करेंगे तो हमारा क्या बन जाएगा, हमारा लैटिस बन जाएगा, ठीक है। अब अलग-अलग तरह से चीज़ों को अरेंज कर सकते हैं और कितनी तरह से अरेंज कर सकते हैं इस बात पे डिपेंड करता है कि लैटिस कैसा बनेगा। तो जब हम लोग थ्री डी स्पेस में पॉइंट्स को अरेंज करते हैं तो इसका बेस्ट तरीका बताया किसने, इसका बेस्ट तरीका बताया ब्रेवाइस ने। किसने बताया, ब्रेवाइस। ब्रेवाइस ने क्या बताया कि जब हम लोग एटम्स को अरेंज करते हैं तो there are only 14 ways in which the three atoms in three D space can be arranged. According to this him, according to him, when we arrange आइडेंटिकल एटम्स, एटम्स लिख लेते हैं, पॉइंट लिख लेते हैं, एक ही बात है। In three D space there are only fourteen ways, केवल फोर्टीन तरीके से ही हम इन्हें लिख सकते हैं, फोर्टीन के ज़्यादा तरीके नहीं अवेलेबल है, तो केवल फोर्टीन तरीके से ही इन्हें लिख सकते हैं। फोर्टीन तरीके कैसे आएंगे वो हम लोग देख लेंगे, लेकिन उससे पहले एक हम लोग क्यूब बना लेते हैं। उसने ब्रेविस ने लेटेस्ट पैरामीटर्स दिए, ब्रेविस ने क्या दिए, लेटेस्ट पैरामीटर दिए। तो ये हमने क्यूब ड्रॉ कर लिया, ठीक है। लेटेस्ट पैरामीटर में उसने तीन एंगल डिफाइन किए और तीन लेंथ लिखी। तो इस लेंथ को लिखा ए, इसे लिखा बी और इसे लिख लिया सी। बी और सी के बीच का जो एंगल था वो था अल्फा, फिर ये बीटा और इसे गामा। ए और बी के बीच के एंगल को गामा कहा। तो उसने कुल थर्टीन, फोर्टीन लेटेस्ट पैरामीटर, मतलब फोर्टीन पॉइंट सिमेट्री दी कि कितनी तरह से हम एटम्स को अरेंज कर सकते हैं। तो उसमें सबसे पहला जो दिया वो क्या था, cubic, then tetragonal, then orthorhombic, then hexagonal, then rhombohedral. Rhombohedral को ट्राइगोनल भी कहते हैं, then monoclinic and then triclinic. ठीक, तो इन सब के लिए ए बी सी और अल्फा बीटा गामा में रिलेशन भी लिखा। तो हम लोग इसे दोबारा लिख लेते हैं और थोड़ा इलेबरेट करके इसे बता ही देते हैं क्या क्या हो रहा है। तो पहला क्या था, क्यूबिक था। क्यूबिक के लिए जो लेटेस्ट पैरामीटर थे वो A equals to B equals to C था और alpha equals to beta equals to gamma is equals to ninety degree था। ये क्यूबिक के लिए था, ये बड़े इंपॉर्टेंट है, इन्हें ध्यान रखना है हमें, ठीक है। दूसरा क्रिस्टल सिस्टम था tetragonal. Tetragonal is A is equals to B not equals to C and alpha is equals to beta is equals to gamma is equals to ninety degree. फिर था ऑर्थोरोम्बिक। ऑर्थोरोम्बिक के लिए क्या है, ऑर्थोरोम्बिक के लिए लिखें तो A is not equals to B not equals to C and alpha is equals to beta is equals to gamma is equals to ninety degree. तो भाई तीन हो गए, जिसमें पहले में ए बी सी बराबर है, अल्फा बीटा गामा बराबर है, तो पहले तीन में ध्यान रखना अल्फा बीटा गामा सब नाइन्टी डिग्री ही हैं। अब बात आती है कि अल्फा बीटा गामा को चेंज करेंगे तो लिख लेते हैं हेक्सागोनल।
हेक्सागोनल सिस्टम में A is equals to B not equals to C है और alpha is equals to beta is equals to 90 degree है और गामा की वैल्यू जो है वो 120 डिग्री है। हेक्सागोनल सिस्टम में अल्फा और बीटा बराबर हैं और गामा की वैल्यू 120 डिग्री है। फिर बात आती है रोम्बोहेड्रल की। रोम्बोहेड्रल के लिए A is equals to B is equals to C है और A is equals to B not equals to C है और alpha is equals to beta not equals to equals to gamma है। ठीक है, फिर उसके बाद आता है मोनोक्लिनिक। मोनोक्लिनिक के लिए A is not equals to B not equals to C है और alpha is equals to beta is equals to 90 degree है, alpha is equals to gamma is equals to 90 degree है, सॉरी, और beta is equals to 90 degree है, नॉट 90 डिग्री है। ठीक है, और ट्राइक्लिनिक जो है उसमें A equals not equals to B not equals to C है और alpha not equals to beta not equals to gamma not equals to 90 degree. तो ये मोस्ट सिमेट्रिक है क्यूबिक और ये मोस्ट अनसिमेट्रिक है। एक मोस्ट सिमेट्रिक है और एक मोस्ट अनसिमेट्रिक है। अब आगे बात करते हैं और हमें जो सिलेबस में पढ़ने हैं वो दो सिस्टम मेनली पढ़ने हैं। जो हमारे सिलेबस में है वो है क्यूबिक और एक और आता है जिसे हम कहते हैं हेक्सागोनल। ठीक है, क्यूबिक और हेक्सागोनल। तो क्यूबिक में तीन क्रिस्टल सिस्टम बना सकते हैं। कौन-कौन से? एक तो बना सकते हैं प्रिमिटिव, सेकंड बना सकते हैं फेस सेंटर्ड एंड थर्ड बना सकते हैं बॉडी सेंटर्ड, और हेक्सागोनल में बना सकते हैं केवल एक प्रिमिटिव। तो सबसे पहले अब हमें इनके क्वेश्चंस करने के लिए या कैसे क्वेश्चन बनते हैं या प्रिमिटिव और ये होते क्या है, इनके लिए हमें थोड़े से कैलकुलेशंस की ज़रूरत होगी। तो हम पहले एक बात कर लेते हैं कि क्यूब, क्यूब को देखते हैं।
क्यूब ये मान लेते हैं कि हम लोग जहाँ पे भी ये वीडियो देख रहे हैं, सुन रहे हैं, क्लासरूम में जब हम क्वेश्चन करेंगे, वीडियो देखते समय नहीं, वीडियो देखते समय क्वेश्चन कैसे करोगे, मतलब जब पेपर दोगे तब भी किसी क्लासरूम में बैठे होगे, और क्लासरूम में बैठे होगे तो चार वॉल्स होंगी तुम्हारे पास और एक फ्लोर होगी और एक रूफ होगी, है ना। छह फेसेस हमेशा होंगे, तो बेसिकली हम उसे क्यूब मान सकते हैं, चाहे वो क्यूबॉइड हो या फिर क्यूब ही हो। तो क्यूब में नंबर ऑफ फेसेस कितने होते हैं, अपने सामने गिन लो भाई। सामने वाली वॉल एक, दो, लेफ्ट में, राइट में, ऊपर और नीचे, तो फेस कितने हो गए, सिक्स। नंबर ऑफ कॉर्नर्स, भाई ये ज-, जरूरी दिखाई देने चाहिए, आराम से कर रहे हैं सर। नंबर ऑफ कॉर्नर कितने होते हैं, काउंट करो सामने, वन टू थ्री नीचे, फोर पीछे, फाइव सिक्स सेवन और एट। तो नंबर ऑफ कॉर्नर कितने हो गए, एट। सब लोगों को ऊपर देखना भी है भाई, है ना, जिससे तुम्हें कॉर्नर दिखाई देने लगे। नंबर ऑफ एजेस बता सकते हो कितनी होंगी? चलो भाई गिनते हैं नंबर ऑफ एजेस कितनी होंगी, जल्दी बताओ। नंबर ऑफ एजेस होंगी बारह। नंबर ऑफ फेस सेंटर्स कितने होंगे? नंबर ऑफ फेस सेंटर भाई फेस सिक्स है तो हर फेस का एक सेंटर होगा, तो नंबर ऑफ फेस सेंटर हो जाएंगे six. Number of body centre कितने होंगे? किसी भी बॉडी का सेंटर एक ही होता है, वो कहीं यहाँ पे बीच में होगा, है ना, रूम के बिल्कुल बीच में, जहाँ पे भी तुम बैठे हो वहाँ पे बिल्कुल बीच में, तो बॉडी सेंटर होगा वन। अब अगर हम अपना एक क्यूब बना लें, अगर हम क्यूब ड्रॉ कर लें अपना, ये हमने क्यूब ड्रॉ कर लिया और इसकी हमने एज लेंथ ले ली ए, एज लेंथ ले ली ए, तो वॉल्यूम ऑफ क्यूब कितना हो जाएगा बताओ भाई? ये सबको पता है, वॉल्यूम ऑफ क्यूब होगा ए क्यूब, ठीक। वॉल्यूम ऑफ क्यूब आ गया ए क्यूब। अब length of face diagonal, face diagonal भाई देखो सामने तुम्हारे फेस है, ये फेस है, अरे भाई सामने दीवार फेस है, तो ऊपर वाले कॉर्नर से नीचे वाले कॉर्नर को मिलाओ सामने वाले को, तो क्या हो जाएगा, एक ए आएगी दूसरी आएगी, तो पाइथागोरस थ्योरम लगा देंगे। तो बेसिकली मैं इसकी बात कर रहा हूँ, तो ये ए हो गया, ये भी ए हो गया, तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, रूट टू टाइम्स ए आ जाएगी। फिर बात करते हैं लेंथ ऑफ बॉडी डायगोनल की।
that will be equals to root three A, क्योंकि ऊपर वाले कॉर्नर से अब नीचे वाले इधर वाले को मिलाना है भाई, ये वाले दोनों, इन दोनों को, है ना, एक ऊपर और एक नीचे, इन दोनों को मिलाना है, तो हम इसे क्या कहेंगे, बॉडी डायगोनल है, जो राइट हैंड टॉप कॉर्नर से लेफ्ट हैंड बॉटम कॉर्नर पे आके मिल रही, that is called body diagonal. तो बॉडी डायगोनल की लेंथ हो गई रूट थ्री ए। अब थोड़ी बातें और लिख लेते हैं। Distance from corner to body centre, body centre हो जाएगी root three A by two. Body centre corner से देखो अगर पूरी लेंथ आ जाएगी कितनी, रूट थ्री है, तो उसकी आधी कितनी होगी, root three A by two. Distance of face centre from corner that will also be root two A by two, यानी कि हम इसे अगर लिखना चाहें तो क्या लिख सकते हैं, A by root two. Number of body diagonals कितनी होंगी, नंबर ऑफ फेस डायगोनल्स कितनी होंगी, ऐसी फेस डायगोनल होंगी बारह, ये क्या है, नंबर ऑफ फेस डायगोनल्स होंगी, और नंबर ऑफ बॉडी डायगोनल कितनी होंगी, हो जाएंगी कितनी, फोर। कौन कौन सी, टॉप से right top, left bottom, left top, right bottom, फिर बैक साइड का राइट टॉप, लेफ्ट का डाउन सामने वाला बॉटम, और फिर नीचे से ऊपर, इस तरह से, ठीक है। तो ये बातें हो गई क्लियर। अब distance between two adjacent face centres कितनी होगी, distance between two adjacent face centre, ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि जब तुम वॉइड्स पढ़ोगे, जब तुम आगे सेल के डायमेंशंस निकालोगे तो तुम्हें डिस्टेंस की जरूरत होगी। अगर ये टिप्स पे है तो सवाल hardly takes a minute to solve, ठीक है। तो distance between the adjacent face centre will be A by root two. Distance of face centre and body and body centre, या डिस्टेंस बिटवीन लिख लेते हैं, ऑफ की जगह बेटर टर्म होगा। Distance between face centre and body centre कितनी हो जाएगी, ए बाई टू, ठीक है। अब ये मान लेते हैं कि हमें क्यूब पता हो गया, क्यूब के बारे में हमने सारी जानकारी कर ली है। अब जब हमने क्यूब के बारे में सारी जानकारी कर ली है तो भाई क्या करेंगे हम लोग, अब हम लोग देखेंगे कि क्यूब से हम लैटिस कैसे बनाते हैं। अभी तो एक क्यूब था हमारे पास, अब हम क्यूब की स्टैकिंग करेंगे थ्री डी में, ठीक है। तो हम लोग बनाते हैं क्यूबिक लैटिस।
अब भाई ज़रा बात ध्यान से सुनना, लिखने की बात कम है, समझने की ज़्यादा है इसमें। Solid state थ्री डी में व्यू करना पड़ेगा तो लिखने से कोई फ़ायदा ज़्यादा होगा नहीं। अगर हम क्यूब को विजुलाइज करना चाहते हैं क्यूबिक लैटिस को हमें तो लैटिस फॉर्म करना पड़ेगा। तो लैटिस फॉर्म कैसे करते हैं? मान लेते हैं कि तुम्हारे सामने वाली वॉल जो है उसके पीछे एक रूम है। ऐसा इमेजिन करते हैं कि सामने वाली वॉल के पीछे एक रूम है। तो मैंने मान लिया कि जिस रूम में हम बैठे हैं वो रूम ये है, इसमें हम बैठे हैं, ठीक। तो इसके पीछे वाली वॉल के पीछे भी एक रूम है, ठीक। तुम्हारे जो सामने वाली वॉल है उसके पीछे वाला रूम हो गया ये। तुम्हारे जो लेफ्ट हैंड पे वॉल है इसके पीछे भी एक रूम है, तो वो रूम यहाँ बना दिया। जो लेफ्ट वाला रूम है आपने इमेजिन किया उसके सामने भी वॉल होगी और उसके पीछे भी एक रूम है। तो ये एक लेयर में चार रूम दिखने चाहिए हम लोगों को, एक लेयर में हमें चार रूम दिखने चाहिए। और अगर हम इसी के साथ एक और ऊपर सेकंड फ्लोर बना दें तो ये कॉर्नर जो होगा, this corner will be shared with eight cubes. ये फेस है, फेस कितने से शेयर्ड है? Face centre is shared with two cubes, two cube से शेयर्ड है। जो एज है, जो एज है वो कितने से शेयर्ड होगी? अगर सामने वाली एज को देखोगे, ये एज देखो, ये एज देखो, ये कितने से शेयर्ड है? ये एक रूम जिसमें तुम बैठे हो, इसके पड़ोस वाला दो, इसके पीछे वाला तीन, उसके पीछे वाला चार, तो टोटल चार रूम से शेयर्ड है। तो the edge is shared with four cubes. और जो बॉडी सेंटर है हर क्यूब का वो अपना पर्सनल होगा, तो the body centre is shared with one cube. ठीक है, तो हमें पता लग गया एज कितने से शेयर्ड है, चार के साथ। कॉर्नर कितने से शेयर्ड है, आठ के साथ। बॉडी सेंटर कितने के साथ शेयर्ड है, एक के साथ। और फेस कितने से शेयर्ड है, दो क्यूब के साथ। तो इतनी बातें हमें बेसिक बेसिकली पता हो गई हैं। अब हम लोग सबसे पहले पढ़ते हैं सिंपल क्यूबिक लैटिस के बारे में। हम लोग पढ़ते हैं सिंपल क्यूबिक लैटिस के बारे में। सिंपल क्यूबिक लैटिस में क्या होता है, the atoms are arranged The atoms are arranged only at the corner of the cube, corner of the cube. जब केवल कॉर्नर पे हमने एटम्स को लगाया तो हमारा क्या बन गया, सिंपल क्यूबिक लैटिस बन गया। तो मैं इसे ड्रॉ भी कर देता हूँ। तो एटम्स को हम कहाँ लगाएँगे, केवल कॉर्नर्स पे लगाएँगे। और एटम्स हमारे क्या हैं, स्फेरिक स्फीयर्स हैं। तो हम कॉर्नर पे लगा रहे हैं, तो हम सारे कॉर्नर पे लगाने की जगह किसी दो कॉर्नर पे बना के दिखा दे रहे हैं भाई कि इस तरह से एटम लगे हुए हैं। एटम जब कॉर्नर पे लगे हैं तो एक दूसरे को टच भी कर रहे होंगे। तो नंबर ऑफ इफेक्टिव एटम्स, बाकी सब जगह एटम्स हैं, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे, तो हर कॉर्नर पे हैं, लेकिन उसे सब जगह बनाया नहीं, गंदा गंदा हो जाएगा इसलिए, ठीक। तो उसे साफ रखने के लिए क्या कर रहे हैं, तो अब नंबर ऑफ इफेक्टिव एटम्स निकाल लेते हैं। Number of effective atoms in primitive unit cell और simple cubic lattice, they are the same thing. तो इसे मैं कैसे लिखता हूँ, one by eight into eight यानी one. One by eight is the contribution from every corner, contribution from every corner. Contribution from every corner का मतलब क्या है कि भाई हर कॉर्नर आठ क्यूब से शेयर्ड था। तो अगर हम एक स्फीयर लाएँ, एक बड़ी सी फुटबॉल ले आए या एक बल्कि बॉल ले आए और वहाँ पे रख दे बलून ला के, तो एक क्यूब में कितना पोर्शन आएगा? अगर हम कॉर्नर को स्फीयर का सेंटर मान लें तो एक वो कॉर्नर कितने से शेयर्ड है, आठ से, तो एक क्यूब में कितना पोर्शन आएगा, वन बाई एट। और ऐसे आठ कॉर्नर्स पे लगे हुए हैं तो कितना आ जाएगा, one by eight into eight यानी कि वन आ जाएगा। ठीक है, अब हमने क्या किया, इसकी एज लेंथ मान ली ए और एज लेंथ मान ली क्यूब की ए, तो वॉल्यूम ऑफ क्यूब हो गया हमारे पास कितना, ए क्यूब। और अगर हम ये कहें कि the radius of atom, the radius of atom और sphere is R, तो A will be equals to two R, ये हमें दिख रही है भाई, यहाँ से सामने से पता चल रही है कि ये इसकी रेडियस हम आर मान सकते हैं और इसकी रेडियस आर मान सकते हैं, तो A is equals to two R हो गया। तो हमें सिंपल क्यूबिक में ये पता लग गया कि A is equals to two R है, नंबर ऑफ इफेक्टिव एटम्स 1 है। अब अगर हम बात करें डेंसिटी ऑफ अ सेल की, density of a unit cell, density of a unit cell, density of a unit cell की बात करनी है तो हम सिंपल बात करते हैं कि डेंसिटी होती क्या है भाई। Density is mass by volume. Density सबको पता है क्या होती है, मास बाई वॉल्यूम। फॉर्मूला रटने की जरूरत नहीं होती यार, देखो समझ जाओगे तो रटने की कोई जरूरत नहीं है। मास बाई वॉल्यूम होती है, मास कितना हो गया, mass is number of atoms present in a unit cell into molar mass, into molar mass. अब क्योंकि हम मोलर मास ले रहे हैं तो मोलर मास से हमें डिवाइड करना पड़ेगा किससे, एन ए से, क्योंकि इससे हम एटॉमिक मास निकाल पाए, और वॉल्यूम हो गया कितना, ए क्यूब। तो डेंसिटी का फॉर्मूला आ गया Z into M divided by A cube into N A, ये डेंसिटी का फॉर्मूला आ गया। ठीक, रटने की जरूरत नहीं, डेंसिटी सिंपल। और Z is number of effective atoms, number of effective atoms per unit cell, number of effective atoms per unit cell is called density. ठीक, अब हमें Z पता लग गया, तो हमने अगर देखें फॉर सिंपल क्यूबिक लैटिस, अगर हम देखें for simple cubic lattice Z की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 1, तो D की वैल्यू जो आ जाएगी 1 into M by A cube into N A आ जाएगी। ठीक है, तो यहाँ से हमने क्या निकाली, density of a unit cell निकाली। अब इसी के साथ साथ हम बात कर लेते हैं पैकिंग एफिशिएंसी की। Packing efficiency is represented by eta, which is equals to total volume occupied divided by total volume available.
ठीक, तो अगर हम परसेंटेज टोटल वॉल्यूम ऑक्यूपाइड कैसे निकलेंगे, number of atoms into volume of one atom. तो लिख लेते हैं eta will be equals to Z into volume of one atom divided by A cube. अब अगर हम फॉर सिंपल क्यूबिक देखें, for simple cubic unit cell देखें तो ईटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, जेड की वैल्यू है वन, एक सेल का वॉल्यूम है four by three pi R cube divided by A cube, और A is equals to two R है, तो इसे उठा के यहाँ पे रख दें तो ईटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, four by three pi R cube divided by two R का होल क्यूब, तो ये आ जाएगा पॉइंट फाइव टू फोर। तो अगर हम परसेंटेज एफिशिएंसी की बात करेंगे तो परसेंटेज पैकिंग एफिशिएंसी तो आ जाएगी fifty two point four percent. अब कई बार क्या पूछते हैं कि वॉइड फ्रैक्शन पूछ लेते हैं। वॉइड मतलब खाली space, void means empty space. तो पैक जितना हो गया हंड्रेड में से माइनस कर देंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, वॉइड स्पेस आ जाएगा। कि हंड्रेड में से फिफ्टी टू पॉइंट फोर को माइनस कर देंगे तो हमारा वॉइड फ्रैक्शन आ जाएगा, राइट। तो ये बात हो गई सिंपल क्यूबिक की, हमने सारी बातें कर ली, पैकिंग एफिशिएंसी निकाल ली और हम लोगों ने डेंसिटी भी निकाल ली। अब बात करते हैं face centre cubic unit cell की। Face centred unit cubic unit cell में क्या होता है कि एटम्स कहाँ का प्रेजेंट होते हैं, the atoms are present at the corners of the cube as well as at the face centers of the cube. तो एटम कहाँ का प्रेजेंट है, कॉर्नर पे प्रेजेंट है और फेस सेंटर पे प्रेजेंट है। तो हम इसके लिए क्यूब ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। तो कॉर्नर पे एटम और फेस सेंटर पे एटम है, तो मैं यहाँ पे बना लेता हूँ, इस तरह से बना लेता हूँ इसे कि कॉर्नर पे है कॉर्नर पे हैं और यहाँ पे फेस सेंटर पे है। तो ये जो डायगोनल होगी, अगर इसकी लेंथ ए मान लें और ये भी ए ले लें, तो डायगोनल की लेंथ कितनी हो जाएगी, root two A, and root two A will be equals to, अगर हम इसकी रेडियस आर ले लें तो ये भी आर होगी, ये भी आर होगी और ये भी आर होगी, तो that is equals to four R. तो ए और आर में रिलेशन हमने निकाल लिया। तो नंबर ऑफ इफेक्टिव एटम्स कितने आ गए भाई, नंबर ऑफ इफेक्टिव एटम्स कितने आ गए, that is equals to one by eight. सारे कॉर्नर्स पे हैं और सारे फेस सेंटर्स पे हैं, यहाँ पे भी एटम्स हैं ना, सारे कॉर्नर्स पे हैं और सारे फेस सेंटर पे भी हैं, ठीक है। तो सिक्स फेसेस पे हैं, तो one by eight into eight plus one by six into two, one by six into, sorry, one by two into six, faces तो सिक्स है ना, इंटू वन बाई टू। तो वन बाई टू क्या है, contribution from each face centre, तो ये आ जाएगा कितना, फोर। तो हमारे पास क्या आ गया, हमारे पास आ गया कि ए इज इक्वल्स टू आ गया टू रूट टू आर। इसे हम लिख सकते हैं, अगर ए को वैल्यू लिख दें तो क्या लिख देंगे यहाँ से, A is equals to two root two R आ गया, और नंबर ऑफ इफेक्टिव एटम्स आ गए चार। तो हम इसके सीधे पैकिंग एफिशिएंसी निकाल लें। Packing efficiency will be equals to, eta की वैल्यू निकालना है तो four into four by three pi R cube upon A cube की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टू रूट टू आर का क्यूब। तो इसे जब सॉल्व करेंगे तो पॉइंट सेवन फोर आ जाएगी। तो परसेंटेज पैकिंग एफिशिएंसी जो आ जाएगी वो सेवेंटी फोर परसेंट आ जाएगी, ठीक है। फिर इसके बाद बात करते हैं number three, that is body centre cubic arrangement. Body centre cubic arrangement में क्या होगा, इसे हम बीसीसी भी कहते हैं। तो एटम्स कहाँ कहाँ हैं, atoms are present at corners and at the body centre. Atoms are present at corners and body centre. तो हमने यहाँ पे एटम लगा लिया, यहाँ पे लगा लिया और यहाँ पे लगा लिया, ठीक। ये सब सेम साइज के, स्केल अप टू स्केल नहीं बने हुए हैं, ठीक। तो इसकी जो लेंथ होगी वो कितनी होगी, वो होगी रूट थ्री ए के बराबर। ये आर हो जाएगा, ये आर हो जाएगा, ये आर हो जाएगा, ये आर हो जाएगा। तो एटम्स कहाँ अरेंज हैं, at corners and at body centre. Corner पे अरेंज है और कहाँ पे अरेंज है भाई? बॉडी सेंटर पे अरेंज है। बात समझ में आ रही है सबको कि कॉर्नर पे अरेंज है और बॉडी सेंटर पे अरेंज है। तो कॉर्नर पे अरेंज और बॉडी सेंटर पे अरेंज है तो क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ इफेक्टिव एटम्स कितने आ जाएंगे? नंबर ऑफ इफेक्टिव एटम आ जाएंगे one by eight into eight plus one, तो यानी कि टू। और ए और आर के बीच में जो रिलेशन आ जाएगा वो आ जाएगा कि root three A is equals to four R, root three A is equals to four R. तो हम इसकी भी पैकिंग एफिशिएंसी निकाल लेंगे, तो हम इसकी भी पैकिंग एफिशिएंसी निकाल लेते हैं। तो पैकिंग एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी, eta will be equals to number of atoms हो गए two into four by three pi r cube divided by a cube था तो ए की वैल्यू हो गई four r by root three का क्यूब, तो ये आ जाएगा, सॉल्व करोगे तो पॉइंट सिक्स एट। तो परसेंटेज पैकिंग एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी, परसेंटेज पैकिंग एफिशिएंसी आ जाएगी सिक्सटी एट परसेंट। तो among cubic crystals highest packing efficiency is is of FCC, then BCC, then primitive, मतलब 74%, 68% और 52.4%। ठीक है, तो इस तरह से हम पैकिंग एफिशिएंसी को ध्यान रख सकते हैं। ठीक, अब इसके बाद बात करते हैं हेक्सागोनल की पैकिंग एफिशिएंसी निकालते हैं। तो हेक्सागोनल की मैं ड्राइव नहीं करता हूँ क्योंकि बोर्ड में डेरिवेशन नहीं आएगा, डायरेक्टली तुम्हें वैल्यू याद रखनी है। तो for hexagonal close packing, close packing कैसे करते हैं ये हम लोग नेक्स्ट class में देखेंगे। नेक्स्ट वीडियो एक और आएगा, उसमें मैं बताऊंगा कि क्लोज पैकिंग करते कैसे हैं, वाइट्स कैसे निकालते हैं और डिफेक्ट्स की बात करेंगे। मेन तीन चीज़ें बची हैं, अभी हम लोगों ने बेसिक बेसिक बात कर ली है जिससे मेनली न्यूमेरिकल पोर्शन बनता है। ठीक है, तो हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग में क्या होगा कि एटम्स जो होंगे, atoms are arranged at corners, at corners and at face center of opposite faces, and three atoms effectively in the second layer. ठीक, इफेक्टिवली लिख रहे हैं तो टोटल नंबर ऑफ जो एटम्स होते हैं वो आ जाते हैं सिक्स, और जो पैकिंग एफिशिएंसी आती है, पैकिंग एफिशिएंसी जो आती है वो सेवेंटी फोर परसेंट आती है, एग्जैक्टली किसके तरह, एफ सी सी की तरह। तो ये एफ सी सी और एस सी पी को हम लोग इसे कहते हैं क्या, एच सी पी और एफ सी सी, ये हमारी क्या है, क्लोज पैकिंग्स हैं, बाकी लूज पैकिंग होती हैं। ठीक है, तो सेवेंटी फोर परसेंट एफिशिएंसी आ गई। कैसे आई, इसके डेरिवेशन करने में काफ़ी दिक्कत होती है क्योंकि हेक्सागोनल की हाइट निकालना मुश्किल काम है, है ना। तो उसे अभी के लिए छोड़ देते हैं, जब जेई के लिए बात करेंगे तो हम लोग हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग की डेरिवेशन भी करके दिखाऊंगा तुम्हें कैसे निकाली जाती है। फिलहाल के लिए हम लोग यहीं पे रुक जाते हैं और नेक्स्ट वीडियो में मैं बात करूंगा क्लोज पैकिंग की, क्लोज पैकिंग के बाद बात करूंगा वॉइड्स की, लोकेशन ऑफ वॉइड्स की, और फिर उसके बाद बात करेंगे हम लोग डिफेक्ट्स और इम्प्योरिटीज़ की कि कैसे कैसे डिफेक्ट्स आते हैं, और कुछ क्वेश्चंस हम लोग करेंगे क्लास में। तो thank you very much, thank you all, thank you.